आज बात करने वाले हैं Guinea worm डिजीज़ में, और ये जो है आपकी दूसरी डिजीज साइकिल्स रहेगी, दूसरा parasitology का दूसरा टॉपिक है। और देखेंगे अगर ये जल्दी ख़त्म हो जाएगा, वैसे जल्दी होना तो नहीं चाहिए, लेकिन अगर हो जाता है तो दूसरे टॉपिक भी देख लेंगे, वरना जो है नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। तो Guinea worm डिजीज़ जो है वो काफ़ी ख़तरनाक डिजीज़ होती है, और ये डिजीज़ बेसिकली वाटरी एरिया में, वाटर से, वाटर बॉर्न डिजीज़ में आती हैं, क्योंकि ये पानी के थ्रू ज़्यादा स्प्रेड होती है और काफ़ी ख़तरनाक डिजीज़ है। वॉर्म्स मतलब कि जैसे कीड़े मकोड़े, कीड़े होते हैं लंबे लंबे वाले, ठीक है, जैसे वो एस्कैरिस आप लोगों ने देखा होगा, आ, इसी तरीके से जैसे लंबे लंबे केंचुए जैसे होते हैं ये सफ़ेद सफ़ेद, तो ये बॉडी के अंदर से निकलते हैं, मतलब आपकी स्किन से ऐसे निकलेंगे ये वॉर्म डिजीजेज। स्पेशली जो अफ्रीकन लोग होते हैं, जो ट्राइबल लोग होते हैं, जो जंगल वंगल में रहते हैं, वहीं पे अपने कबीले वगैरह बना करके, अक्सर ऐसे लोग Guinea worm के कांटेक्ट में जो है वो आते हैं। तो हम लोग इसके बारे में बात करेंगे। Guinea worm disease जो होता है वो बेसिकली Dracunculiasis के नाम से इसको हम जानते हैं, या Dracunculiasis के नाम से जानते हैं इस बीमारी को, इसकी बीमारी को, क्योंकि जहाँ मैंने बताया था सिस लग जाए, जान लो कि वो बीमारी का नाम है। और इसका नाम Dracunculiasis इसलिए है क्योंकि ये जिस पैरासाइट से होता है उस पैरासाइट का नाम है Dracunculus मेडेंसिस। Dracunculus से होता है। किससे होता है? Dracunculus से होता है। जैसा कि मैंने कहा कि जो Dracunculiasis है इसी को हम लोग दूसरे वर्ड में Guinea worm disease के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो अगर Dracunculiasis आता है या फिर जी डब्ल्यू डी आता है या फिर Guinea worm disease आता है, आप दोनों तीनों पक्षों में कहेंगे कि ये बीमारी वही सेम वॉर्म वाली है, ठीक है, जो वॉर्म के थ्रू हो रही है। और उस वॉर्म का क्या नाम है? उस वॉर्म का नाम होता है Dracunculus मेडिनेंसिस। क्या नाम होता है? Dracunculus मेडिनेंसिस, ठीक है। चलो फाइन। अब यहाँ पे आपके सामने बगल में कहेंगे सर ये क्या बना हुआ है? बगल में कोई मछली नहीं बनी हुई है, इसको हम लोग सिस्टोड कहते हैं या कोपकोड कहते हैं। और ये आपका एक तरीके से बोल सकते हो सेकेंडरी होस्ट होता है Dracunculus का। जैसे Dracunculus जो है ह्यूमन को भी इन्फेक्ट करता है, कैटल्स को भी इन्फेक्ट कर सकता है। और ये पानी में रहने वाले छोटे छोटे कोपेकोट्स होते हैं जिसके अंदर आपको दिखाई दे रहा है Dracunculus. ये लंबा सा जो इस तरह से दिखाई दे रहा है ये क्या है आपका Dracunculus है। ये जो केंचुए जैसा दिखाई दे रहा है इसी को हम लोग बोलते हैं Dracunculus मेडिनेंसिस। और ये इनके अंडे वगैरह हैं इस इस कॉपेकॉट्स के, जिसको हम लोग मीजोसाइक्लॉप्स भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मीजोसाइक्लॉप्स कहते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है। ये पानी में पाए जाते हैं, ये वाटर में रहने वाले हैं एनिमल, और ये इनके दूसरे होस्ट होते हैं और कहीं ना कहीं बीमारी को फैलाने में इनका भी बहुत बड़ा रोल होता है कॉपेकोट्स का। ठीक है, तो अभी हम लोग इसको जानेंगे, इसके बारे में देखेंगे। तो Dracunculus का जो लार्वा का जो डेवलपमेंट होता है वो कॉपेकोट्स कॉपोपोड में होता है। तो इसके बारे में भी हम लोग अभी जानेंगे पूरा डिटेल में लाइफ साइकिल में कि क्या होता है, कैसे होता है। बस आपको भी Dracunculus के बारे में पता चल गया होगा कि दरअसल Dracunculus होता क्या है। ठीक है, अब यहाँ पे देखो, पहली चीज़ तो मैंने एक बताई आपको कि पानी के थ्रू होता है, Dracunculus मेडेंसिस के थ्रू होता है। A parasite is organism that feed off another organism, मतलब एक ऐसे पैरासाइट जब किसी दूसरे एनिमल को खाते हैं फॉर सर्वाइवल, तो G W D is spread by drinking water containing guinea worm larva. अब कॉपेपॉड्स जो होते हैं, कॉपोपॉड्स, ये अक्सर इनको खाते हैं, मतलब जो एक्वेटिक एनिमल होते हैं, जो पानी में रहने वाले छोटे मोटे एनिमल हैं, फिशेज वगैरह हैं, वो इनको खाती हैं। ठीक है, समझ रहे हो कि नहीं मेरी बात? तो इस तरीके से भी ये बढ़ते हैं। दूसरी बात, हम जब गंदे पानी को पीते हैं, स्पेशली ड्रिंकिंग वाटर जब पीते हैं, या डर्टी ड्रिंकिंग वाटर पीते हैं, या ख़राब ड्रिंकिंग वाटर पीते हैं, या केवल ड्रिंकिंग वाटर पीते हैं, वैसे गंदे ड्रिंकिंग वाटर में ज़्यादा रहते हैं, बट जब हम लोग ड्रिंकिंग वाटर, मतलब कि ये फैलते किसके थ्रू हैं, ड्रिंकिंग वाटर के थ्रू ये स्प्रेड होते हैं। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, तो larva are immature form of worm. G W D affect poor communicates या communities in remote parts of Africa that do not have safe water to drink. जैसा कि मैंने कहा कि अफ्रीका में बहुत ही ज़्यादा जंगल वगैरह होता है और उस जंगल में बहुत सारे ट्राइबल, ट्राइबल मतलब जो जंगल में रहने वाले लोग हैं, जो अपना कबीला वबीला टाइप बना के रहते हैं, वो लोग वहाँ पे बहुत ज़्यादा हैं। तो उस एरिया में पानी वगैरह साफ़ नहीं होता। जैसे आप, आप जो पानी ले पीते हो, आप पीते हो वो ग्राउंड वाटर, और ग्राउंड वाटर काफ़ी ज़्यादा प्योर होता है, और वहीं पे वो लोग पीते हैं सरफेस वाटर, मतलब जो नदियों वदियों का पानी होता है उसको पीने का काम करते हैं। तो अक्सर उस पानी के अंदर आपको ये Dracunculus मेडेंसिस मिलता है। इसीलिए वहाँ के लोग ज़्यादातर, जो जंगली लोग होते हैं, वो ज़्यादातर इस बीमारी के कांटेक्ट में आ जाते हैं। ठीक है, तो अक्सर क्योंकि जो पानी होता है वहाँ पे लार्वा मौजूद होता है हमारे कॉपेपॉड्स का, तो वो Dracunculus जाहिर तौर पे हमारी बॉडी में पानी पीते वक्त जो है वो अंदर हमको इन्फेक्ट कर सकता है। अब यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कुछ बातें जो आपको बहुत ही इंपॉर्टेंटली ध्यान में रखनी है, और ये लाइनें बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। ये लाइनें मैंने इसलिए लिख दी हैं ताकि आप लोगों को नोट्स वगैरह बनाने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो, आप नोट्स अच्छे से बना लीजिए, इसीलिए मैंने सारी लाइनें यहाँ पे लिख दी हैं, ठीक है। चलो तो यहाँ पे देखो क्या होता है, पहले मैं इस diagram को बताऊँ, उसके पहले मैं यहाँ पे लाइनों को देख लेता हूँ। diagram तो सिंपल है, diagram में कुछ नहीं है। diagram में ये Dracunculus को कैसे निकालना होता है ये उसको निकाल रहे हैं। तो भाई चलो हम लोग आगे बात करते हैं, ठीक है। तो इन ड्राई रीजन, पहली चीज़ ऐसी जगह जो बिल्कुल सूखी है, people generally get infected during the rainy season. In dry region मतलब जो गर्म जगह होती है वहाँ पे जब बारिश का टाइम आता है, ठीक है, जब बारिश का टाइम आता है तो उस टाइम पे रेनी सीजन में सबसे ज़्यादा लोग वहाँ के इन्फेक्टेड हो जाते हैं, क्योंकि हर तरफ पानी होता है, सरफेस वाटर होता है, और सरफेस वाटर में ही, सरफेस वाटर में ही ये आपके, अ, बेसिकली मौजूद होते हैं, अ, क्या कहते हैं ये वाले पैरासाइट, क्योंकि ग्राउंड वाटर में तो होना असंभव ही है, समझ रहे हो कि नहीं मेरी बात। अगर कोई बहुत ही नीचे का ग्राउंड वाटर है तो वहाँ पे पहुँचना किसी भी पैरासाइट के लिए असंभव है, लेकिन ये वाला जो पानी है भाई ये दिक्कत करेगा। When stagnant surface water is available in wet region, अगर मैं वेट रीजन बात करूँ जहाँ हमेशा बारिश होती रहती है, वहाँ पे भैया ये बीमारी कॉमन है। People generally get infected during the dry season, वहाँ पे अक्सर जब ड्राई सीजन वगैरह होता है तो उस टाइम पे पीपल जो हैं इनसे इन्फेक्टेड हो जाते हैं। कहने का मतलब है in dry region people generally get infected during rainy season. Dry region में, रेनी सीजन में पीपल इन्फेक्टेड होते हैं क्योंकि सरफेस वाटर वहाँ अवेलेबल हो जाता है, और वेट रीजन में पीपल जो हैं इन्फेक्टेड हो जाते हैं ड्राई सीजन में, क्योंकि वेट रीजन में पानी इकट्ठा रहता है, पीपल उसको पीते हैं तो उससे भी इन्फेक्टेड हो जाते हैं। कहते हैं G W D is primarily a human disease. Guinea worm disease इस पहली, सबसे पहली जो प्रायोरिटी दी जाती है उसको बोला जाता है एक ह्यूमन डिजीज़ है, ठीक है। However in recent year infection of an animals, बाकी अभी कुछ टाइम पहले कुछ स्टडी से ये पता चला है कि ये केवल ह्यूमंस में ही बीमारी कॉज नहीं करते हैं, बल्कि कि कुत्तों में भी ये बीमारी कॉज कर रहे हैं। As result of research into the cause of guinea worm infection in animal, it is now believed that, मतलब कि अभी काफ़ी रिसर्च से ये पता चला गया है या इस पे विश्वास हुआ है कि ये बोथ एनिमल और ह्यूमंस के बीच में फैलते हैं खाने से भी। एनिमल अक्सर फिशेज वगैरह जैसा मैंने कहा कि खाता है, तो जाहिर तौर पे एक्वेटिक एनिमल को खाने से भी वो लार्वा को अपने अंदर कंज्यूम कर लेता है। कैसे करता है? जैसे कि मैंने कहा मान लो कोई फिशेज है भैया, ठीक है, ये फिश है, ये फिश है हमारी, ठीक है। अब मान लो ये फिश जो है पानी में तैर रही है और वहीं पे मान लो ऐसे हमारे कॉपेकॉट्स तैर रहे हैं ऐसे पानी में, जो मैंने अभी diagram आपको दिखाया वो भी भाई साहब इसी में है, है ना, वो भी भाई साहब इसी के अंदर हैं। तो ये छोटे होते हैं और जो छोटी फिशेज होती हैं वो इन कॉपेपॉड्स को जो है खाना पसंद करती हैं, समझ रहे हो। तो ये फिशेज इसको खाएगी, फिर आप उसी फिश को खरीदेंगे और जाके फिश को खा लेंगे बना करके, ठीक है। तो अगर आप फिश को बना करके खाएँगे तो भी आपके लिए नुकसानदेह हो सकता है। तो वही चीज़ यहाँ पे लिखी गई है कि ये दोनों में फैलता है, एनिमल्स में भी और ह्यूमंस में भी। जब एनिमल इसको कैरी, जब ह्यूमन इसको कैरी करता है, मतलब जब ह्यूमन इसको खाता है तो वो भी इन्फेक्टेड हो जाता है, क्योंकि ये जो एनिमल होता है वो कैरी करता है, कैरी मतलब अपने पास रखता है किसको, aquatic animal that might carry guinea worm larva. जो एक्वेटिक एनिमल जैसे फिशेज वगैरह हैं वो कैरी करती हैं Guinea worm लार्वा को, मतलब अपने पास रखती हैं Guinea worm लार्वा को, और जब हम इनको खाते हैं तो वो इन्फेक्ट, जैसे कि फिश, देखो यहाँ पे फिश आ गया, फ्रॉक्स आ गया, बहुत सारे लोग फ्रॉक्स भी खाते हैं, but do not themselves suffer the effect of transmissions. But यहाँ पे एक चीज़ लिखी हुई है, लेकिन ये जो है suffered the infect effect of transmissions, लेकिन ये जो है सफर्ड नहीं करते, ये ट्रांसमिशंस, इफेक्ट ऑफ ट्रांसमिशन से सफ़र ये नहीं करते, मतलब इन पे बीमारी का इफेक्ट हमें देखने को नहीं मिलता है। जैसे हम लोग फ्रॉग की बात करते हैं, फिशेस की बात करते हैं, तो इनमें नहीं दिखता है, ठीक है। G W D is considered by global health official to be a neglected tropical disease N T D and it the first parasite disease targeted for eradications, ठीक है। मतलब ये बेसिकली एक ट्रॉपिकल डिजीज़ के रूप में जानी जाती है और ये first parasitic targeted for eradications, और ये बहुत ही तेज़ी से फैलने वाली एक डिजीज़ के रूप में जानी जाती है। जितनी बात मैंने बताई समझ में आई सबको? नंबर वन चीज़ ध्यान में रखना है, जहाँ पे भी बारिश या रेनी सीज़न होता है वहाँ पे ये डिजीज़ आपको दिखाई देगी, फिर वो चाहे कोई वेट रीज़न हो, फिर वो चाहे कोई ड्राई रीज़न हो। सरफेस वाटर जो होता है वो मेन इसके लिए कॉज होता है, क्योंकि लोग वहाँ का पानी पीते हैं। और जी डब्ल्यू डी जो होता है वो सबसे पहले रिकॉर्ड किया गया था ह्यूमन के अंदर, बाद में फिर और स्टडी से पता चला कि भैया ये डॉग वगैरह में भी हमें देखने को मिल सकता है, फिश वगैरह में भी इसको रिपोर्ट किया गया, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं, हमें बताओ भाई, सभी बच्चों को समझ में आया ये चीज़? सभी बच्चों को क्लियर हुआ? तो आगे बढ़ा जाए, बताओ सभी बच्चों को ये क्लियर हुआ? अब इस diagram के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। देखो ये ये जब diagram आपके बॉडी में इन्फेक्शन पैदा करेगा ना, तब उस समय आपकी बॉडी में ये जो हाथ से सुई नहीं है, ये ये यही वॉर्म है, यही Guinea worm है। देख लो कैसे खींच के निकाल रहा है। और इसको इतना केयरफुली निकाला जाता है कि ये वॉर्म जो है वो बॉडी में ना टूटे। अगर ये बॉडी में टूट गया तो फिर से ये बहुत बड़ा उसी में के अंदर बन जाएगा और ये पूरे एरिया पे फफोले डाल देता है। समझ रहे हो, ब्लिस्टर्स जिसको कहते हैं, पूरे एरिया में ब्लिस्टर्स डाल देता है। और ये वॉर्म डिजीज़ आप देख लीजिए, careful not break the worm body, worm body टूटनी नहीं चाहिए निकालते वक्त, इसको बहुत ही ध्यान में रखना है। When worm start to emerge begin to gently retract this body, मतलब कि जब आप इसको निकाल रहे हैं तो बहुत ही आराम से धीरे धीरे आपको निकालना पड़ता है। आपको ऊपर की तरफ थोड़ा थोड़ा सा मस, मसाज करते रहना पड़ता है, जहाँ तक वो बीमारी फैली हुई, जहाँ तक ये वॉर्म फैला हुआ है पैर में, वहाँ तक पूरा आपको हल्का हल्का उसको पुश करते रहना है, ठीक है, ताकि ये किसी भी सेल से चपका ना रहे, जिससे ये बड़े आराम से निकल जाए। तो ये वॉर्म होता है और ये जब बहुत ज़्यादा इन्फेक्शियस हो जाता है तो इस तरीके से बॉडी के बाहर निकलना शुरू होता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नाउ सिम्टम्स, सिम्टम्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसको देखिए। सिम्टम्स में कुछ सिम्टम्स बेहद कॉमन है, जैसे कि people with guinea worm diseases have no symptoms for about one year. बाप रे बाप, एक साल तक मेरे भाई अगर ये आपके बॉडी के अंदर है तो आपको पता नहीं लगेगा। मतलब एक साल तक ये अगर आपकी बॉडी के अंदर है तो आपको पता नहीं लगेगा। एक साल के बाद then the person begin to feel it, लेकिन कुछ टाइम के बाद पर्सन्स को जो है, मतलब एक साल के बाद, एक साल के बाद जा कर के आपको ये पता लगेगा कि आप जो हैं बीमार होना शुरू हो रहे हैं, ठीक है, और तब आपको कुछ सिम्टम्स आएगा। लेकिन एक साल तक आपको कोई सिम्टम्स नहीं आएगा, मतलब ये खूब डिवाइड करके फैल जाएँगे आपकी बॉडी के अंदर तब कहीं। और वॉर्म का यही नेचर होता है। <clears throat> स्लाइटली फीवर, हल्का बुखार आएगा, इची रैशेज, जहाँ पे आपको इन्फेक्शन ज़्यादा है, जहाँ पे स्किन्स में ये आ गए हैं वहाँ पे आपको रैशेज होगा, नौसा, कमजोरी, वॉमिटिंग, उल्टी, डायरिया, डायरिया होगा और डिजीनेस, मतलब थोड़ा सा ऐसे जैसे उचलापन होता है, उसी तरीके से आपको कुछ सिम्टम्स जो है वो आएँगे। अब ये जो सिम्टम्स आपके हैं, ये जो सिम्टम्स आपके हैं ये काफ़ी नॉर्मल हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि डायरिया यार नॉर्मल हमें हो जाता है, ठीक है, डायरिया कोई ऐसी बहुत, देखो अगर आप इस diagram को देखो थोड़ा सा मतलब आपको अजीब लगेगा, बट अगर आप इस diagram को देखो, देखो इसको केवल इतने दूर में इन्फेक्शन नहीं है, इसको इन्फेक्शन कितनी दूर में, देखो यहाँ पे, ये देखो, लुक एट दिस, ये पूरा रीजन जो है, जो वाइट स्किन हुई है इसकी यहाँ तक पूरा रीजन इन्फेक्टेड है, देख रहे हैं आप।
पूरा ये रीजन इन्फेक्टेड है। अब जब डॉक्टर इसको निकालेगा तो ऐसा नहीं पकड़ के यहाँ से खींचेगा, हल्का हल्का यहाँ से पुश करेगा इसको ऊपर से, ताकि ये थोड़ा बाहर की तरफ निकले, और फिर इसको पकड़ के खींचता रहेगा, खींचता रहेगा। तो भाई ये Dracunculus Guinea worm डिजीजेज है। जब ये आपके बॉडी में पूरी तरह फैल जाएगा तो मैंने कहा छाले पड़ेंगे, आपको पैरों में छाले पड़ेंगे, और जब वो फूटेंगे तो उसमें से यही निकलेगा। The blister, blister मतलब छाले डेवलप होंगे। This blister can form anywhere on the skin. ज़रूरी नहीं कि ये आपको पैर में हो, आपको चेहरे में हो सकते हैं, <laughs> नहीं, नहीं हो सकते हैं, आपको हाथ में भी हो सकते हैं, कहीं पे भी हो सकते हैं ये ब्लिस्टर्स। और ब्लिस्टर फॉर्म होंगे और उसके अंदर जो होगा तकरीबन मतलब कुछ पोर्शन बॉडी का बीस परसेंट दस परसेंट बाहर होगा, उसका जो छोटा सा बीस परसेंट होगा बाहर होगा, और इसका अस्सी परसेंट जो है इसके अंदर पड़ा हुआ है ऐसे, समझ रहे हो ना मेरी बात। और अस्सी टू नाइन्टी परसेंट केसेस बॉडी, मतलब कि बोलते हैं थोड़ा पोर्शन बाहर होगा लेकिन ज़्यादातर पोर्शन अंदर होगा। लोअर बॉडी पार्ट्स इन, ज़्यादातर संभावनाएं होती हैं कि ये नीचे पोर्शन में बॉडी पार्ट के पाए जाएं, माउथ होथ में नहीं। अस्सी से नब्बे परसेंट मतलब हाथ और पैर में अस्सी से नब्बे परसेंट आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। मतलब अस्सी से नब्बे परसेंट हाथ और पैर या स्पेशली पैर वैर में देखने को मिलते हैं। फिर कहते हैं द ब्लिस्टर गेट्स बिगर, जैसे आप अगर इसका इलाज नहीं करते हो तो धीरे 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 ये जो छाला है वो बड़ा होता चला जाएगा कुछ दिनों तक। एंड बर्निंग पेन, और जैसे जलने की, जलने का जैसे दर्द होता है वैसे आपको दर्द होगा। फिर उसके बाद ब्लिस्टर्स रप्चर हो जाएगा, टूट जाएगा, और जो वॉर्म है वो बाहर निकल आएगा। The infected person may put the affected body part in cool water to ease the symptoms और may enter to perform daily task such as fetching, drinking water. The infected person may put, अब ये आदमी क्या करेगा, अब यही आदमी जो अगर इन्फेक्टेड आदमी है ये किसी ठंडे पानी में जाता है, ठीक है, एंटर करता है और अपने डेली टास्क करता है, तो एक तरीके से ये इस बीमारी को फैलाने वाला भी बन सकता है, बन सकता है कि नहीं बन सकता है। तो the infected person may put the affected body part, जब यही इन्फेक्टेड पर्सन्स अपने पुट, पुट मतलब लेके जाता है अफेक्टेड बॉडी पार्ट को, cool water to ease the symptoms to may enter water to perform daily task such as fetching drinking water on contact with water. और कहीं ये किसी ऐसे पानी में चला गया जहाँ के लोग पानी पीते हैं, तो वॉर्म जो है उसी समय उस पानी के अंदर discharge hundred of thousand of larva into water, तकरीबन सौ से एक हज़ार लार्वा उस पानी में छोड़ देंगे। अब उस पानी को जो जो पिएगा वो वो इससे इन्फेक्टेड हो जाएगा। समझ में आया बीमारी कितनी खतरनाक है ये? समझ में आया सभी को ये लाइन? मैं फिर से बता रहा हूँ, पहले ब्लिस्टर्स अपीयर होगा, ब्लिस्टर्स अपीयर होने के बाद ब्लिस्टर्स थोड़े साइज में बड़े होंगे। अस्सी से नब्बे परसेंट चांसेस है कि ये आपके बॉडी के निचले हिस्से में इन्फेक्शन ज़्यादा करते हैं।
बर्निंग पेन होगा, छाले थोड़े बड़े होंगे, मतलब कि उसके बाद वो फट जाएंगे और फटने के बाद वो बर्निंग पेन देंगे, और मतलब जैसे जलने वाला दर्द होता है वो देंगे। और जब आप उसको सिम्टम, मतलब जब आप उसको सोचेंगे कि यार मैं थोड़ा सा काम कर लूँ, या अगर आप डेली टास्क तब भी चालू रखते हैं और उसका इलाज नहीं करते हैं, और आप गलती से जो है कूल्ड वाटर या फिर ड्रिंकिंग वाटर के कांटेक्ट में चले जाते हैं, तो उसी समय ये बहुत सारे जो लार्वा होता है उसको पानी में छोड़ देगा, हंड्रेड से थाउजेंड, और जो लोग उस पानी को पिएंगे वो वो लोग इस बीमारी से ग्रसित हो जाएंगे। सिंपल, सबको समझ में आया? चलो भाई, जवाब केवल एक ही लोग दे रहे हैं, बाकी लोग नहीं समझे हैं क्या? बाकी लोग भी जवाब दें। चलो नाउ द लाइफ साइकिल, ठीक है। तो जब आप लिखेंगे तो ये आपका कॉजल ऑर्गेनिज्म है, ये आपका कॉजल ऑर्गेनिज्म है, कॉजल ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, ये आपका कॉजल ऑर्गेनिज्म है। एक मिनट थोड़ा सा रुके रहिएगा आप लोग, हल्का सा कुछ बातें और आपको लिखा देता हूँ, एक मिनट रुके रहिए। ओके, एक चीज़ और इसी में नोट कर लीजिएगा कि ये निमेटोड डिजीज़ है। कैसी डिजीज़ होती है? निमेटोड डिजीज़ है, मतलब ये निमेटोड्स होते हैं, निमेटोड्स होते हैं। ये Dracunculus क्या होते हैं? निमेटोड्स होते हैं, ठीक है। तो इसको दे नोट कर लीजिएगा। कभी-कभी पूछ लेता है कि दो निमेटोड या कोई निमेटोड डिजीज़ का के बारे में बताइए, इस वर्ड में भी दे सकता है। तो निमेटोड भी देगा तो भी आप Dracunculus बताइएगा, एक्सप्लेन करिएगा, और Dracunculus देता है तब तो बता ही देंगे आप लोग, है ना। चलो अब हम लोग आगे आते हैं अपने मेन चीज़ पे, द लाइफ साइकिल पे। चलो तो देखते हैं कि क्या है इसकी लाइफ साइकिल, ठीक है। तो पहला, पहला होस्ट इसका मैंने जैसा कि कहा कि थोड़ा धुंधला ज़रूर है ये diagram, और धुंधला क्यों है मेरे भाई? मेरे पास में बहुत सारे diagram हैं, बट ये diagram थोड़ा अच्छा होता है, बट ये धुंधला क्यों आ रहा है? हम्म, हम्म, धुंधला क्यों आ रहा है? एक, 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 अच्छा चलो ठीक है, समझ में तो आ जाएगा। चलो थोड़ा सा एक्सप्लेन।
देख पूरी दुनिया हिल जाती है मेरी। एक मिनट थोड़ा सा रुके रहना, हल्का सा, ताकि आप लोगों को थोड़ा बढ़िया दिखाई दे और आपको सही लगेगा। चलो देखते हैं, चलो जूम इन करते हैं। हाँ ठीक है, तो बट वैसे ही लग रहा था यार। एक मिनट रुके रहना। चलो चलो जैसा भी है बढ़िया दिख रहा है, कोई गड़बड़ नहीं है, मैं हूं ना। चलो, ह्यूमन ड्रिंक करता है अनफिल्टर्ड वाटर। अनफिल्टर्ड वाटर मतलब जब बिना छने, बिना प्योर वाटर जब कंज्यूम करता है ह्यूमन, तो उसमें कॉपेपॉड्स होते हैं। कॉपेपॉड्स का diagram मैं दिखा चुका हूँ, ठीक है। कॉपेपॉड्स का diagram मैं दिखाया हूँ ना, ये देखो ये बना हुआ है, देख रहे हो ना, देख रहा हूँ, देख रहा हूँ ना भाई साहब को। और इसी के अंदर क्या दिखाया था, दिखाया था ना Dracunculus. और ये पानी में रहते हैं, बहुत छोटे छोटे रहते हैं, आपको हमको दिखाई नहीं देंगे। और हमने गलती से उस पानी को पी लिया। या मान लो हम दूसरा भी काम कर सकते हैं। देखो कॉपेपॉड्स को कौन खाता है, मछली खाती है ना, और मछली को कौन खाता है, इंसान खाता है ना, तो इससे भी आ सकता है। मतलब Dracunculus किसी भी तरीके से बस कॉपेपॉड से हमारी बॉडी के अंदर चला आया। अब देखो, larva released when copepods die. जब कॉपेपॉड हमारे अंदर आया तो भाई एक टाइम के बाद कॉपेपॉड्स मर जाएगा और उसका जो लार्वा है वो पहुंच जाएगा हमारे स्टमक में। कहाँ पहुंचेगा? हमारे स्टमक में, और इंटेस्टाइनल वॉल में पहुंच जाएगा, ठीक है, स्मॉल इंटेस्टाइन वगैरह के वॉल में पहुंच जाएगा या फिर हमारे स्टमक में पहुंच जाएगा। फिर वहाँ पे वो मैच्योर होगा, ठीक है, क्या होगा, मैच्योर होगा, वहाँ पे वो मैच्योर होगा हमारे इंटेस्टाइन और स्टमक में, वहाँ ये मैच्योर होगा और रिप्रोडक्शन भी करेगा, अपने नंबर को बढ़ाएगा भी तो। और हमारे और, और कहाँ बढ़ाएगा, सब क्यूटेनियस टिश्यू में जो हमारे बॉडी में होती है। अब उसके बाद देखो क्या हुआ, अब ये जो Dracunculus मेल और फीमेल है ये आपस में रिप्रोडक्शन करते हैं। कैसा रिप्रोडक्शन करते हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं। और सेक्सुअल, क्योंकि मेल फीमेल का कॉन्सेप्ट आ गया तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं तो फर्टिलाइज्ड फीमेल वर्म, जो फर्टिलाइज मतलब जो फीमेल <clears throat> में रिप्रोडक्शन हो गया है, माइग्रेट सरफेस ऑफ स्किन, वो स्किन के ऊपर आ जाती है हमारी, एंड क्लॉज कॉज ब्लिस्टर्स, और छाले बना देती है, और अपने लार्वा को उसमें छालों में डिसॉल्व कर देती है। जैसे ही अब ये आदमी, तो हमेशा ध्यान में रखना कि जो वो बाहर निकलती है ना हमारे स्किन के, वो कैसी होती है, मेल या फीमेल? वो फीमेल होती है। आ गई ना बात समझ में? तो यही चीज़ बहुत ही इम्पॉर्टेंट थी। बहुत सिंपल लाइफ साइकिल है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब ये जो फर्टिलाइज्ड एग, जो मान लो यही आदमी, अब छाले वाला आदमी चला गया किसी गंगा उंगा जी में, ठीक है, और गंगा जी में चला गया भाई साहब, और गंगा जी में जाके नहाए पड़े हैं, पाप धुले पड़े हैं अपना, और जब ये पाप धुले अपना, तो पाप के साथ में और क्या धुल दिए, Dracunculus का लार्वा धुल दिए उसके अंदर। और जस्ट बगली में चाचा जो है दो मीटर दूर पे चाचा उसी पानी को, गंगा जल को, आए बड़ा पवित्र है, आए बड़ा पवित्र, आए बड़ा पवित्र है, पी रहे हैं, और Dracunculus का लार्वा ले लिए अपने अंदर, ठीक है। मतलब अब जब ये पैर से निकल गया तो फिर इसी को क्या, या तो डायरेक्ट ले लें लार्वा को अपने अंदर, है ना, या फिर इस लार्वा को कौन ले लेगा, कॉपेकॉट्स। कौन ले लेगा, कॉपेकॉट्स ले लेगा। और अगर कॉपेपॉड्स इसको नहीं ले पाए, सॉरी कॉट्स बोल रहा हूँ, कॉपेपॉड्स, अगर कॉपेपॉड्स इसको नहीं ले पाया, या तो चाचा इसको डायरेक्ट ले लें, और या फिर इसको पहले कॉपेपॉड ले लें, फिर कॉपेपॉड के अंदर ये फिर डेवलप करेगा, फिर इसको फिशेस खाएंगी, या फिर यही चचा जो है जो पानी पी रहे हैं कॉपेपॉड से उसमें चला है सीधे गंगा जी से। समझ रहे हो कि नहीं मेरी बात? मतलब किसी भी तरीके से ये इन्फेक्शन जो है वो फैल सकता है। अब भाई केवल मछलियों को कुत्ता भी तो खाता है, खाता है कि नहीं खाता है? बिल्कुल खाता है। अनकुक्ड, अनकुक्ड मतलब जब आप किसी भी चीज़ को पका देते हैं तो इन्फेक्शन ख़त्म हो जाता है, मान लिया उसकी बात, बट कभी-कभी स्पोर्ट्स वगैरह रह जाते हैं। अनकुक्ड अगर भैया हमारा कुत्ता बेचारा खा लेगा तो वह भी इन्फेक्टेड हो जाएगा, समझ रहे हो कि नहीं? और वो भी भाई वही चीज़ है, इसके भी स्किन से निकलेगा, ये भी पानी में टहलता है, कभी-कभी स्नान करने निकल जाता है, ठीक है। तो कहने का मेरे मतलब बस इतना है। आपको लाइफ साइकिल समझ में आई? नहीं समझ में आई? फिर से आपको मैं एक बार दिखाता हूँ। जब आप कभी भी गंदे पानी को पीते हैं, यहाँ ग्लास बना है कोई दिक्कत नहीं, आप सीधे नदी तालाब भी बना सकते हैं। नहीं नहीं सुनो तो, मेल फीमेल साथ में नहीं जाते हैं। लार्वा जब डेवलप करते हैं पहले नहीं पता चलता है ना कि वो मेल है फीमेल है, क्योंकि लार्वा दिखने में बिल्कुल सेम होते हैं, चाहे मेल हो चाहे फीमेल। जैसे जब हमारे यहाँ बच्चा पैदा होता है, बच्चा, तो तुम उसके शकल को देख के तो नहीं पहचान सकते ना कि कौन सा लड़की कौन सा लड़का है, ठीक है। तो उसी तरीके से जो लार्वा होता है, लार्वा में आप पहचानना मुश्किल हो जाता है कि कौन सा मेल है कौन सा फीमेल है। जब वो लार्वा डेवलप करते हैं, जब वो लार्वा डेवलप करते हैं, और, और एक, एक ही थोड़ी ना Dracunculus जाता है, जब जाएंगे तो काफ़ी जाएंगे, ठीक है। और जब वो जाता है वहाँ पे तो उसके बाद वो लार्वा स्मॉल इंटेस्टाइन में एंटर कर जाता है और फिर वो रिप्रोड्यूस करता है, ठीक है, सब क्यूटेनस लेयर में। और रिप्रोड्यूस करता है तो रिप्रोड्यूस में एक मेल होता है एक फीमेल होता है, दोनों आपस में फ्यूज़ करते हैं। जो फर्टिलाइज फीमेल होती है वो स्किन के थ्रू बाहर चली जाती है, तो ब्लिस्टर्स आपको दिखाई देते हैं, ठीक है।
समझ में आया? लाइफ साइकिल सबको समझ में आया? बताओ भाई जल्दी से खटाखट। अब इस diagram में भी बिल्कुल सही है। जिसको आपने कॉपेपॉड्स नाम दिया उसको आप लोग साइक्लॉप्स भी बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, उसको हम लोग साइक्लॉप्स भी बोल सकते हैं, ठीक है, कॉपेपॉड्स को। चलो अब ये भी एक diagram है, हम लोग इसको भी देख सकते हैं। देखो यहाँ पे बहुत ही सिंपली diagram है। ये बेचारा आदमी है, बड़ा निर्दोष आदमी है, इसने नदी से पानी उठाया और नदी से पानी उठा करके डकाडक पीने लगा। और इसी के अंदर क्या था, कॉपेपॉड था, जिसके अंदर थर्ड स्टेज लार्वा थी। थर्ड स्टेज लार्वा मतलब आखिरी स्टेज की है, अब इसके बाद इसका डेवलपमेंट होगा। तो भैया इसने पानी पिया, पानी गया हमारे स्टमक में, स्टमक में होती है S C L. S C L ने क्या किया, कॉपेपॉड्स को मार दिया, और कॉपेपॉड्स को मार कर दिया तो ये जो वॉर्म था वो निकल आया। ये वॉर्म निकलने के बाद एब्डोमिनल के वॉल में चला गया और वहाँ पे अपना डेवलपमेंट करने लगा ये लार्वा। उसके बाद ये लार्वा धीरे धीरे क्या हुआ, बढ़ना शुरू किया और बढ़ते बढ़ते फिर पूरी बॉडी में फैलने लगा। फैलते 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 ये तुम्हारी स्किन पे आ जाएगा और स्किन के बाद देखो यहाँ पे स्किन को लेकर के बाहर आ जाता है ब्लिस्टर्स के फॉर्म में, और देखो ढेर सारे लार्वा बना बना के रिलीज़ कर रहा है नीचे। देख रहे हो ना, ढेर सारे लार्वा बना बना के रिलीज़ कर रहा है कि नहीं कर रहा है, देख लो यहाँ पे। अब ये इमेज बहुत अच्छी है, ये नहीं आपकी ख़राब होगी। देखो यहाँ पे बहुत सारे लार्वा को रिलीज़ कर देगा, फिर यही लार्वा इसी पानी में आ जाएगा, फिर इसी पानी को यही आदमी ए, फिर ये पानी में सिस्ट का साइक्लॉप्स होते हैं, इसको लेंगे और फिर इसी साइक्लॉप्स को ये आदमी पी लेगा। फिर इस तरीके से इनकी लाइफ साइकिल चलती रहती है। अगर आप लिखना चाहें तो यहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी लाइनें हैं। नंबर एक काम क्या कर रहा है, अ पर्सन ड्रिंकिंग वेल और pond water containing water fleas. Water fleas का मतलब क्या है, वही कॉपेपॉड्स, ये यही आपका, इसी को हम लोग वाटर फ्लीज, कॉपेपॉड्स, माइक्रो माइक्रोसाइक्लॉप्स, साइक्लॉप्स सब इसी को जानते हैं, ठीक है। ये जब हम लोग person drink water on ponds तो साइक्लॉप्स जो है उसको इन्फेक्ट कर देता है, क्योंकि उसके पास में क्या होता है, थर्ड स्टेज का वॉर्म लार्वा होता है। जैसे ही आदमी उस पानी को पीता है वो उसके गैस्ट्रिक जूस मतलब स्टमक में जाता है। स्टमक में जाने के बाद वाटर फ्लीज डाइजेस्ट हो जाते हैं, साइक्लॉप्स डाइजेस्ट हो जाते हैं और उनके वार्म लार्वा रिलीज़ हो जाते हैं, और वो रिलीज़ होकर के एब्डोमिनल टिश्यू के अंदर चले जाते हैं, जिससे कि इनके ऊपर उसका एसिड का इफेक्ट नहीं पड़ता है, ये बच जाते हैं, क्योंकि अगर एच सी एल के कॉन्टैक्ट में आए तो ख़त्म हो जाएंगे। फिर उसके बाद लगातार इनकी मेल फीमेल का फर्टिलाइजेशन होता है, ये फर्टिलाइज कर जाते हैं और बॉडी के डिफरेंट पार्ट में मूव करना शुरू करते हैं। ज़्यादातर चांसेस होता है कि वो नीचे पैर की तरफ जाएंगे, लोअर लिम्स, पैर को हम लोग लोअर लिम्स भी कहते हैं। और उसके बाद फिर मेल जो हैं वो डेड हो जाते हैं, मेटिंग के बाद डेड हो जाते हैं, और जो फीमेल केवल बचती है आफ्टर अ ईयर, एक साल के बाद वो फीमेल जो है वो बॉडी के बाहर निकलना शुरू करती है और काफ़ी ज़्यादा पेनफुल होता है। और केवल बॉडी के बाहर निकलती ही नहीं, जब वो बॉडी में आपके बाहर निकलती है, अगर उस समय आप किसी पानी के कांटेक्ट में आते हैं तो आप फर्स्ट स्टेज लार्वा को उसके अंदर पानी के अंदर छोड़ देंगे। फिर उस फर्स्ट स्टेज लार्वा को हमारे जो साइक्लॉप्स होते हैं, अगेन वाटर फ्लीज जो हैं, उसको कंज्यूम कर लेंगे और उसको कंज्यूम करने के बाद जब फिर से आप उस गंदे पानी को पियेंगे तो साइक्लोप्स के थ्रू फिर से वो आपकी बॉडी के अंदर चले जाएंगे। सो नहीं, मैं मैक्सिमम कंडीशंस में, जैसे मान लो ये तो वॉर्म है ना यार, देखो सुनो मेरी बात, जैसे देखो बहुत सारे एनिमल्स होते हैं ऐसा डिफरेंट एनिमल जिसके अंदर आप रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर का डेवलपमेंट पहले देख लेते हैं, कुछ रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर का डेवलपमेंट देखा जाता है, but at a time of larva, at a time of larval development बहुत सारे ऐसे, अब ये निमेटोड है, निमेटोड बहुत ही लोअर लेवल के एनिमल होते हैं, मतलब बहुत ही हायर लेवल के एनिमल नहीं है निमेटोड्स, बहुत लोअर लेवल का। अब मान लो इसी तरीके का एक वॉर्म हो और इस तरीके का एक वॉर्म हो, आप दोनों में डिफरेंस बता सकते हैं कि which one is male and which one is female? नहीं बता सकते, क्योंकि दोनों एक निमेटोड्स हैं और इनका स्ट्रक्चर बिल्कुल इसी तरीके से होता है। अब जैसे मान लो अगर मैं बोल देता हूँ मच्छर के बारे में, तो क्या आप मच्छर के बारे में कांटेक्ट करके बता सकते हैं कि कौन सा मच्छर मेल है कौन सा फीमेल है? नहीं बता सकते हो, ठीक है। आपको उसके लार्वा को देख के नहीं बता सकते हो। अच्छा ये बताओ, जस्ट चलो मैं एक और एग्जांपल देता हूँ। अंडा देखे हो, अंडा, अंडे को देख के बता सकते हो कि इसके अंदर से जो है मुर्गी निकलेगी या मुर्गा निकलेगा? क्या देख के तुम बता सकते हो? नहीं बता सकते हो, ठीक है। तो कहने का मेरे मतलब यही है, जैसे मान लो जब आप प्यूपा देखते हो, प्यूपा देखते हो, बटरफ्लाई का कैटरपिलर देखते हो, तो क्या आप बता सकते हो कि कौन सा मेल है कौन सा फीमेल है? तो लार्वल कंडीशंस में बहुत सारे ऐसे एनिमल हैं जिनको आप देख के नहीं, यहाँ तो मैं वैसे ही ना देख के बता पाऊँ, ठीक है। तो ये बात आप हमेशा ध्यान में रखिएगा। तो लार्वल स्टेज में ज़रूरी नहीं केवल मेल जाए या फीमेल जाए। आप देखो यहाँ पे देखो, इधर देखो, अब ये इसमें से कोई भी मेल हो सकता है, कोई भी फीमेल हो सकता है, ठीक है।
सब जा सकते हैं। दो मेल फीमेल क्या कोई टिकट कटाए हैं क्या यार, गजब आदमी हो। यहाँ देखो, जब ये ढेर सारे लार्वा निकले हुए हैं पानी में, तो इसी लार्वा में कहीं मेल है कहीं फीमेल है। भाई ये बच्चों को जन्म दे रही ना, लार्वा इस क्या है इसका, लार्वा इसका बच्चा है। और ये जो बच्चों को जन्म देती है तो क्या किसी को पता है बच्चे जो है मेल है फीमेल है? इसे थोड़ी ना पता है। आपको कैसे पता लगेगा कि कौन सा लार्वा मेल है कौन सा लार्वा फीमेल है? हाँ, आप उसकी जेनेटिक स्टडी करिए तब पता लगेगा। आप ऐसे देख के नहीं बता सकते ना किसी वॉर्म को। आप केंचुए को देख के बता सकते हो कौन सा मेल है कौन सा फीमेल, जबकि उसमें विजिबल हो जाएगा तब भी नहीं बता पाओगे, नहीं बता सकते हो ना। वही कह रहे हैं, वॉर्म है ना वो भैया मेरे। और क्यों नहीं जाएगा, बेशक जाएगा। जब ढेर सारे यहाँ पे मेल फीमेल रहेंगे पानी में, जब आप पानी पियोगे तो देखो इसमें एक तो जा नहीं रहा है ना, दो जा रहे हैं ना, तो एक को मेल मान लो एक को फीमेल मान लो, बस बात खत्म। पी लिया, दोनों रिप्रोडक्शन किए, नंबर्स ऑफ लार्वा बढ़ गए। समझ रहे हो? एक लार्वा थोड़ी ना गया है यहाँ पे, देखो कितने लार्वा गए, देख रहे हो ना, इतने सारे लार्वा गए हुए, देखो। अब इसी में मेल फीमेल होते हैं। नहीं तो ये लार्वा पहले डेवलप करेंगे भैया, रिप्रोडक्शन के पहले डेवलपमेंट होता है, ये तो आप जानबे करते हो ना। बच्चा थोड़ी नहीं रिप्रोडक्शन करता, जब बच्चे का डेवलपमेंट हो जाता है, अठारह इक्कीस साल की उम्र हो जाती है, तभी वो रिप्रोडक्शन करता है। जिसको जल्दी ना हो वो तो यही करेगा ना भाई, अदरवाइज बाल विवाह तो होते ही रहते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बट रिप्रोडक्शन की सही एज क्या डिसाइड की गई है, अठारह इक्कीस ही तो डिसाइड की गई है। तो फिर उसमें हमेशा ध्यान में रखना, लार्वा का पहले डेवलपमेंट होगा, लार्वा तो छोड़ दिया गया, जाओ भाई। अब लार्वा उस बॉडी के अंदर, आपकी बॉडी के अंदर एक साल तक डेवलप कर रहा है आराम से, कोई दिक्कत नहीं है उसको, ठीक है। हाँ बहुत बढ़िया, चलो तो सभी बच्चों को, और बच्चे, और बच्चे जवाब दें भाई, सभी बच्चों को समझ में आ गया? चलो सब बच्चों, सब बच्चे जवाब दें भाई। और क्या सभी बच्चों को समझ में आ गया क्या जो जवाब नहीं दे रहे हो हैं? सुरभि जवाब दो, सुरभि जवाब दो, श्रेया जवाब दो। जवाब बेहद ज़रूरी होता है। चलो ये सिम्टम्स है। <clears throat> अब जल्दी से खटाखट इसके कुछ ट्रीटमेंट्स हम लोग पढ़ लेते हैं और काम ख़त्म आपका, एक डिजीज़ और ख़त्म हो जाएगी। ओके देखो यहाँ पे ट्रीटमेंट देखो, ये आपके नोट्स की तरह है बिल्कुल, इसीलिए इसमें ढेर सारे पॉइंट्स हैं, थोड़े ज़्यादा गिच पिच गिच पिच लग रहे होंगे, बट कोई बात नहीं, अभी मैं समझा दूंगा, सब समझ में आ जाएगा। When guinea worm is ready to come out the body, जब Guinea worm आपके बॉडी के बाहर आती है, it create a painful burning, वो आपको थोड़ा सा दर्द देती है ऑन the skin, skin पर। द ब्लिस्टर इवेंचुअली रप्चर, आपके जो ब्लिस्टर है मतलब जो छाला है वो फूट जाएगा और जो वॉर्म है वो एक्सपोज हो जाएगा, बाहर की तरफ दिखना शुरू कर देगा। अब कहते हैं कि हमें इस Guinea worm डिजीज़ को मैनेज कैसे करना है और कैसे उस वॉर्म को निकालना है। Caring for the wound in general, there is no specific drug to treat the prevent. बाप रे बाप, आपके पास में कोई एक ऐसी स्पेसिफिक दवा नहीं है जिससे आप जी डब्ल्यू डी को, मतलब Guinea worm disease को क्योर कर पाएँ, ट्रीट कर पाएँ। भैया देख लो, खतरनाक तो है भाई। अफ्रीका कंट्री के अंदर अगर आप जाओगे ना मेरे भाई, ये लोग क्यों रहते हैं अफ्रीका, तो पहले सही से लिख लो यार अंकित, ये लोग क्यों रहते हैं, कैसे रहते हैं मुझे नहीं पता, बट ये लोग जंगलों में रहते हैं। लेकिन ये मैक्सिमम अक्सर तुमको बता दें यार, ये लोग कांटेक्ट में आ जाते हैं तरह तरह की बीमारियों को। फिर यूनेस्को, डब्ल्यू एच ओ जैसी एजेंसीज़ के कारण आज ये ट्राइबल जिंदा हैं, वरना ये मर जाए जो है। क्यों रह रहे हो जंगल में, जब केवल जानते हो कबीले, संस्कृति और इन्हीं सभी के कारण वो ट्राइबल्स वहाँ रह रहे हैं, ताकि नुकसान वन को कोई नुकसान ना पहुँचाए। पर ज़रूरी भी है, हमारे यहाँ की गवर्नमेंट जो होती है ना, वो ट्राइबल्स को आ, जान मतलब वहाँ से अगर ट्राइबल हटा देंगे तो फिर वो ट्राइबल को जो महँगी महँगी लकड़ियाँ वकड़ियाँ बेचने को मिलती वो नहीं मिल पाएँगी। There is also no vaccine in prevent G W D, कोई वैक्सीन्स नहीं है हमारे पास में, कोई ड्रग्स नहीं है हमारे पास में। ऑप्टिमल मैनेजमेंट है, कुछ फॉलोइंग स्टेप्स हैं जिनसे कि हम इनसे बच सकते हैं। मतलब प्रिवेंशन, प्रिवेंशन है, सावधानी बरतें तो इन्हें बढ़ने से रोक सकते हैं, अदरवाइज इनको रोकने का कोई रास्ता नहीं है। पहली चीज़, अगर आप शहर में हैं या फिर आप ऐसी जगह पे हैं जहां ग्राउंड वाटर आपको नहीं मिल रहा है, ज़मीन का पानी नहीं मिल रहा है, जो लोग गांव में है ना रिलैक्सेबल हैं क्योंकि उनको ग्राउंड वाटर मिल रहा है, बम्बे का पानी मिल रहा है। कौन वाला बम्बा, कौन वाला, सरकारी वाला, वो वाला नहीं जो नन्हा सा होता है, लो कच्चे लोहे का बना हुआ जो तुम्हारे डेरवा में दिख जाता था कभी कभी, वो वाला नहीं, जो लोहे का होता है ना, जो अपने स्कूल में लगा हुआ था, वो वाला हैंडपम्प होना चाहिए। समझ रहे हो ना, कौन वाला, स्कूल में भी दोनों लगा था, इधर वाला पेड़ की तरफ वाला, वो वाला हैंडपम्प। वो हैंडपम्प की बोरिंग थोड़ी नीचे होती है तो इन्फेक्शन के चांसेस मिनिमल होते हैं। बट जो सरफेस वाटर पीता है या जो टंकी उंकी का पानी पीता है, खतरनाक भाई, बहुत खतरनाक। 80 से 70 से 80% शहर के लोग जो प्योरेट या आरओ नहीं लगवाए हैं वो इसी से परेशान रहते हैं। नेक्स्ट, वाउंड इज क्लीन. अगर आपको इन्फेक्शन हो गया है तो उन लार्वा की जगह पे आप पहली चीज़ तो इलाज रखें, उसको स्प्रेड ना होने दें, पानी से बच करके रहें, पानी में बिल्कुल मत जाएं। पानी से जितना ज़्यादा आप बचेंगे उतना ही ज़्यादा आपके लिए भी अच्छा होगा, दूसरों के लिए भी अच्छा होगा। दूसरे point, the worm is then wrapped around the roll pieces of gauze is stick maintain some tensions of the worm. मतलब जो भी जगह पे वैसा है, उस जगह पे जहाँ पे भी इन्फेक्शंस वगैरह है, उसको थोड़ा सा बांध बांध के रखो, ठीक है। आ, ताकि स्प्रेड होने से थोड़ा सा वो बचे। Then gentle traction in applied the worm to slowly put it. और अगर आपको उसको निकालना भी है, ठीक है, अगर आपको उसको निकालना भी है तो उसको जेंटल मतलब बहुत ही धीरे धीरे उसको pull it out, pull it out मतलब बाहर की तरफ निकालें। और जब वो कहीं आपको लगे कि वो फंस गया है तो उसको रोक दो, वहीं पे रोक दो, हल्का हल्का फिर स्किन को मसाज करो और मसाज करने के बाद फिर उसको निकालो, जैसे मैंने अभी आपको बताया था। ध्यान रहे कि वॉर्म टूटना नहीं चाहिए, वॉर्म टूटा तो दिक्कत करेगा। The worm can be long as metre in length. बाप रे बाप, कभी कभी ये वॉर्म एक मीटर लंबा भी हो सकता है, एक मीटर लंबा, बाप रे। Full extraction can take several days to week, और कभी-कभी उसको पूरा निकालने में एक हफ्ते का टाइम लग जाता है। बाप रे बाप, so terrible. Afterwards topical antibiotic are applied to wound to prevent secondary bacterial infections. आपको केवल इसलिए मेडिसिन दी जाती है ताकि आप एक हफ्ते के अंदर, भाई आप, आपके घाव हुआ है ना, तो आपको बैक्टीरिया का इन्फेक्शन भी हो सकता है उस एरिया में, तो इसीलिए आपको एंटीबैक्टीरियल इन्फेक्शंस के लिए दवा लेनी पड़ती है, एंटीबायोटिक्स लेनी पड़ती है, साथ में अदर भी काम होते हैं। The affected body part is then bandages. जब आप उसको निकाल लो फिर उसके बाद उसको बांध लो। फ्रेश गाज मतलब ऐसा नहीं कि आप पुरानी पट्टी वट्टी उस पर दो, प्योर एकदम सही से। एस्पिरिन ले सकते हो अगर आपको बहुत ज़्यादा दर्द है, एस्पिरिन ले लो, इब्यूफ्रेन ले लो, पेन जो कि मिटाने का काम करेगा, reduce inflammation and ease the pain, pain को मिटाने का काम करेगा। These step are repeated every day, ये आपको हर रोज़ करना पड़ेगा जब भी वॉर्म आपको बाहर निकालना रहे। सभी बच्चों को समझ में आया? नंबर एक बात, जी डब्ल्यू डी की कोई भी दवाई रिकॉर्ड नहीं है, इसीलिए यहाँ पे एक सिस्टम काम करता है जिसको हम लोग बोलते हैं इरेडिकेशन। इरेडिकेशन का मतलब होता है कि जब किसी डिजीज़ को हम लोग दवा से नहीं कंट्रोल कर सकते तो उसको, उसके लिए हम लोग तरह-तरह के प्लानिंग तैयार करते हैं कि कैसे उसको बिना दवा के भी कंट्रोल किया जा सके। भाई वो एच सी एल से डिग्रेडेड इसलिए नहीं होता क्योंकि जैसे, जैसे मान लो गोली होता है, गो, ऐसे समझो, जैसे मान लो आपको एक ढाल दे दिया गया है, ठीक है, आपको एक ढाल दे दिया गया है और आपसे बोला गया है आप ढाल के पीछे खड़े हो मान लो, ठीक है, और आपके सामने मान लो ऐसे कोई बंदूक लेके आ गया है, ठीक है, ऐसे कोई बंदूक लेके मान लो आपको मारने के लिए आ गया है, अब आपको पता है कि आपकी ढाल केवल एक ही गोली रोक सकती है, तो जब आप क्या करोगे, मान लो आपके पीछे एक दीवार है, आप उस दीवार के पीछे जाना चाहते हो, तो आप तुरंत इस ढाल को आगे करोगे, ये गोली आकर के यहाँ तक लगेगी ढाल में और ढाल चकनाचूर, लेकिन तब तक आप दीवार के पीछे चले जाओगे। कुछ ऐसा ही Guinea worm में भी होता है। इसमें क्या होता है कि ये अंदर होता है किसके, कॉपेपॉड्स के। कॉपेपॉड्स के अंदर होता है ना, जब ये आपकी बॉडी के अंदर आता है तो कॉपेपॉड्स के अंदर होता है। तो जब ये कॉपेपॉड्स के अंदर होता है तो जब एच सी एल का इफेक्ट होता है तो कॉपे लाइन तो लिखी थी, पढ़े नहीं, कॉपेपॉड्स के अंदर जब, जब मतलब इनमें H C L, H C L आता है, एच सी एल कॉपेपॉड्स को ख़त्म कर देता है, ब्रेक कर देता है। लेकिन तभी ये जो Dracunculus होता है ये मौके का फ़ायदा उठा करके हमारे स्किन के अंदर चला जाता है। ये देखो यहाँ पे लिखा नहीं है, ये देखो, पता नहीं कैसे पढ़ते हो, देखो इधर, gastric juice in human stomach digest the worm flies, water flies. Water flies का मतलब साइक्लॉप्स, साइक्लॉप्स को डाइजेस्ट करता है, तभी उसी समय डाइजेस्ट करने का मतलब तोड़ता है। Worm larva release, worm larva release करके एब्डोमिनल टिश्यू में चला जाता है, move to the abdominal tissue, बस बात खत्म, एनफ। ठीक है, आज के लिए इतना ही। आपका हो गया एक दूसरी डिजीज़, इसकी नोट्स बना लीजिएगा, इसको नोट कर लीजिएगा। बाकी का चीज़ कल हम लोग मिलेंगे एक नेक्स्ट डिजीज़ के साथ में। आज के लिए इतना ही, tata bye, good night, good morning. चलो चलते हैं भाई, लेट हो रहे हैं।